पानीपुत में एक बार फिर से इंसानियत को शर्म सार करने वाली घटना घटित हुई है आज सुभे P.W.D. रेस्ट हाउस के सामने एक नवजात बच्चे का शव जाडियों में पड़ा मिला रहागिरों ने इसकी सूचना समाने अस्पताल में दी जिस पर जन सेवादल के सदस्यों ने पुलिस को मामले की सूचना दी पुलिस ने मौके पर पहुँचकर मौका मौाइना किया और शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए समाने अस्पताल पहुँचाया जन सेवादल के सदसे चमन गुलाटी ने इस घटना पर खेद व्यक्त करते हुए कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो बच्चों के लिए तरस्ते हैं उनके बच्चे नहीं होते और कुछ लोग ऐसे हैं जो बच्चे पैदा करके उन्हें मरने के लिए छोड़ देते हैं उन्होंने अपील की है कि यदि कोई भी व्यक्ती अपने बच्चे को पालने में असमर्थ है तो जन सेवादल के समाने अस्पताल में लगे जूले में अपने बच्चे को छोड़ सकता है जो बच्चा इस दुनिया में आया है उसे जीने का पूरा हक है वहीं इस मामले में जा पांच दिन का है लड़का है और डैड हलस में वहां पर पड़ा है वो होस्पिटल में आये वोस्पिटल में किसी से बात क्यों नहीं का जन से बदार से मिल रवाभ जैसे उन्हें ने आम इतला दी कि ऐसे एक बस्चा पड़ा हम उनके साथ वहां पर गई पर वहां जाकर है और यह लड़के को देखो कितना कली उगा चुका है तो मैं तो यही प्राथना करूंगा अगर ऐसा बच्चा किसी के पास भी कोई बच्चा हो उसको पालने में असमर्थ है तो कोई ना कोई गोद लेने हमाले भी बहुत होते हैं उसकी पर्टिकुलर जैसे भी परसासन की गाइड अनुशार वह से दिलाया जा सकता है मैं सभी से यही प्राथना करूंगा इस कारिये के लिए ना करें हमारे जंशेवल के बाहर एक जूला भी लगावा है आप उसके अंदर रखके जा सकते हैं ताक यही प्राथना करेंगे जिसने भी गलत कारिया किया है वह उसकी हत्या ना करके उसे जंशेवदल का पालना लगव है उसमें रखके जा सकते हैं और आगे उसके परवरीश हो सकते हैं कहां पर मिला साजी बच्छा यह अपना पी डबलोडी का ओफिस है में जीटी रोड के पर सकाइल आर्क से पहले नाले के पास क्या नाम आपको चामन गुलाटी जन शिवदल पानी पास एक नवजात बच्छा मिले आ है नो मिल्या सा है पूरा बठा किसी ने और अग्रत ने इसको अग्रत दिया है ड़्या हुआ है आगे पर्समाटम के बाद जो परवाई